खराब लाइफस्टाइल और खान पान की वजह से बवासीर की शिकायत हो जाती है। एक बार आपको बवासीर की शिकायत हो जाए तो इससे आपको आने वाले दिन में कई तरह के मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में हम आपके लिए लाए हैं ऐसे घरेलू उपाय जिसके इस्तेमाल से आप बवासीर के मस्से से हमेशा के लिए निजात पा सकेंगे। सबसे पहले आप गाय का घी लें और उसमें एक चम्मच शहद मिला लें। दोनों को अच्छी तरह से मिलाकर बवासीर के मस्से पर लगा लें। एक हफ्ते के अंदर ये सूख कर गिरने लगेंगे। इसे हटाने के लिए हम एक और काम कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले सेहुड़ के दूध में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर इसकी एक बूंद को मस्से पर लगाने से यह अपने आप सूख कर गिरने लगेंगे। अगला है 20 ग्राम नीला थोथा और 40 ग्राम अफीम पीस कर 40 ग्राम सरसों के तेल में पकाएं। हर रोज़ सुबह शाम इस मिश्रण को रुई के मदद से मस्सों पर लगाने से कुछ ही दिनों में बवासीर के मस्से सूखने लगेंगे। अगला है नीम के कोमल पत्ते घी में भूनकर इसमें थोड़ा सा कपूर डालकर इसकी टिकिया बना ले। अब हर रोज़ एक टिकिया गुदा द्वार पर बांधने पर मस्से नष्ट होने लगते हैं। बवासीर के मस्से को हटाने के उपाय में आक के पत्ते और सहजन के पत्ते का मलहम भी बनाकर लगाने से मस्से से छुटकारा मिल सकता है। नीम का तेल और हल्दी कड़वी तोरई के रस में मिलाकर मस्सों पर लगाएं। नियमित रूप से इस रामबाण उपाय को करने से मल द्वार के मस्से जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मैं हर एक कमेंट पढ़ती हूँ। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बेहद ख्याल रखें और हमारे चैनल से जुड़े रहें।